हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब घर पर बहुत अच्छे से और सुरक्षित होंगे। Myself Suman Maheshwari from Shiv Jyoti educational group Kota. बच्चों, पिछली कक्षा में हमने जो अभ्यास कार्य किया था उसमें हमने प्रश्न एक से लेकर तीन तक पूरे किए थे, तो आज उसी क्रम में हम आगे करेंगे प्रश्न नंबर चार। So kids, take out your Hindi workbook two and open page number two zero twenty और सबसे ऊपर दिनांक और कक्षा कार्य लिखेंगे। तो हमारा प्रश्न नंबर चार है, चित्र देखकर वाक्य पूरा करो। प्रश्न है हमारा, चित्र देखकर वाक्य पूरा करो। यहाँ पर आप कुछ वाक्यों को लिखा हुआ देख रहे हैं और इनके साथ चित्र भी दिए गए हैं, तो आपको इन सभी चित्रों को पहचानना है और पहचान कर ये जो खाली जगह छूटी हुई है इनमें आपको लिखना है और लिखकर इन वाक्यों को पूरा करना है। ओके, तो चलिए हम पढ़ते हैं। सबसे पहले कौन सा वाक्य है? य ह यह, य ह यह। फिर ये चित्र दिया गया है और यहाँ पर खाली जगह है। न ल नल, न ल नल, प र पर, र ख रख, यह नल पर रख। क्या नल पर रख बच्चों? ये किसका चित्र है? यस, वेरी गुड, जग। तो आपको यहाँ खाली जगह पे क्या लिखना है? जग। यह जग नल पर रख। तो आप यहाँ पर लिखेंगे ज ग जग, ज ग जग। तो ये वाक्य पूरा हो गया, यह जग नल पर रख। अब दूसरा वाक्य है, यहाँ पे चित्र दिया गया है और ये खाली जगह है और यहाँ पर लिखा है च ख चख, च ख चख। तो क्या चख, किसका चित्र है ये? यस, वेरी गुड, फल। क्या चख? फल चख। क्या चख? फल चख। तो यहाँ पर आप लिखेंगे फल, फ ल फल, फ ल फल। क्या चख? फल चख। अब अगला वाक्य है, ये चित्र दिया गया है और ये खाली जगह है। प र पर, च ल चल, पर चल। कहाँ पर चल? ये किसका चित्र है? ये घर, घर पर चल। तो ये खाली जगह यहाँ पर आप क्या लिखेंगे? घर। किस पर चल?
कहाँ पर चल? घर पर चल। घर घर। कहाँ पर चल? घर पर चल। कहाँ पर चल? घर पर चल। तो चलिए बच्चों, अब इन वाक्यों को हम फिर से पढ़ते हैं। य, ह, यह, ज, ग, जग, न, ल, नल, प, र, पर, र, ख, रख। यह जग नल पर रख। दूसरा वाक्य है फ, ल, फल, च, ख, चक, फल चख। क्या चख? फल चख। और तीसरा वाक्य है हमारा घर पर चल। घ, र, घर, प, र, पर, च, ल, चल, घर पर चल। सो किड्स, आपको अपनी हिंदी WORKBOOK 2 के पेज नंबर 2020 और 2121 पर इस अभ्यास कार्य को पूरा करना है और इनमें जो चित्र दिए गए हैं उनमें आपको बहुत सुंदर सुंदर रंग भी भरने हैं। Thank you, have a good day.